नमस्कार दोस्तों, नमस्कार। Let's crack MP examination से मैं Shailendra Tiwari आपका वंदन करता हूं, अभिनंदन करता हूं। और आज मैं बड़ा प्रफुल्लित हूं, आपके सामने मैं एक ऐसी शख्सियत को मिलाने जा रहा हूं जिन्होंने इस बार का नेशनल अवार्ड जीता है। उन्होंने बेस्ट एम्प्लॉय के रूप में भारत के राष्ट्रपति ने इन्हें सम्मानित किया है। बाधाओं को, चुनौतियों को, संघर्षों को, सबको पार करते हुए आज आप मिल रहे हैं Rajat Soni जी से, जो कि दिव्यांग हैं पर मध्य प्रदेश शासन में तहसीलदार भी हैं। और मध्य प्रदेश शासन में तहसीलदार अपनी शारीरिक बाध्यताओं के बावजूद भी उन्होंने कुछ विजय हासिल की है। उन्होंने लक्ष्यों को चुना, लक्ष्यों को पाया है। और ऐसे विजेता, ऐसे रणवीर का मैं अपने Unacademy के इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत कर रहा हूं, वंदन कर रहा हूं। और मेरे जितने भी दिव्यांग, मेरे जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जिनमें आत्मविश्वास की कमी है, ये मिसाल है Rajat Soni जी उस आत्मविश्वास की। और आज मैं थोड़ी सी चर्चा इनके साथ कर रहा हूं जो आपके आपके तैयारी में बड़ी मार्गदर्शक साबित हो जाएगी, ऐसा मुझे विश्वास है। तो चलिए मैं रजत जी से आपकी मुलाकात कराता हूं, बात करता हूं। रजत जी, मैं सबसे पहले आपसे ये पूछना चाहूँगा कि कैसे सोचा था कि सिविल सेवा के मुकाम को पाया जाए, कैसे सोच बनी कि पीएससी या सिविल सेवाओं को दिया जाए?
सर, सबसे पहले तो मैं आपको प्रणाम करना चाहूँगा और मैं जो मेरा यह लक्ष्य है इसके बारे में बताऊं तो मेरे पिताजी जिला पंचायत में सहायक सांख्यिकी अधिकारी हैं और उनके जो बॉस हैं वो जिला पंचायत सीईओ हैं और जो सीनियर डिप्टी कलेक्टर होते हैं। तो वहीं से मुझे डिप्टी कलेक्टर बनने की या प्रशासन में आने की प्रेरणा प्राप्त हुई है।
रजत जी, मैं आप मेरे स्टूडेंट भी रहे हैं, मैंने आपको काफ़ी पास से देखा है, उन मुश्किल उन, उन मुश्किलात के क्षण देखे हैं, ये भी देखा है कि कई बार आत्मविश्वास डगमगाया भी है और तैयारी के दौरान फिर भी आपने, मैं समाज का दृष्टिकोण एक बड़ी बात होती है जब आप जैसे लोग तैयारी करते हैं, तो आप उस समाज के दृष्टिकोण से कैसे लड़े हैं जहां पर समाज आपको कमज़ोर समझ रहा था और आप आज उसी समाज को प्रशासित करने के लिए आगे आए हैं।
सर, समाज में दो प्रकार के लोग होते हैं, एक सकारात्मक लोग और एक नकारात्मक लोग।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो नकारात्मक लोगों की बातों को नज़रअंदाज करते हुए और आप जैसे एक महान गुरु के सकारात्मक सानिध्य में मैंने सफलता को, चुनौती को सबको पार करते हुए 2018 की परीक्षा में चयन प्राप्त हुआ। कई बाधाएँ आईं, कई चुनौतियाँ आईं, जैसे दो फेलियर भी मेरे हुए 2013 और 2017 का, परंतु उन सब बाधाओं को पार करते हुए आज मैं प्रशासन में सम्मिलित हुआ और इस समाज के सामने एक माइलस्टोन के रूप में भी अपने आप को स्थापित करने में सफल रहा।
सबसे पहले मैं आपसे ये पूछूंगा कि आपको लोक सेवा की तैयारी की प्रेरणा कहाँ से मिली थी?
सर, लोक सेवा की तैयारी की प्रेरणा मुझे मेरी बड़ी बहन से मिली थी, जो मुझसे लगभग तीन से चार साल सीनियर है और वो जब मैं दसवीं या बारहवीं में था तब से वो तैयारी कर रही थी। तो मैं उनके पेपर देखता था तो मुझे लगता था कि मध्य प्रदेश की MPPSC को क्रैक करना बहुत कठिन कार्य नहीं है। यदि इसमें थोड़ा सा अपने जनरल इंटेलिजेंसी को या थोड़ी सी पढ़ाई भी की जाए तो इसको आराम से क्रैक किया जा सकता है। तो मेरी प्रेरणा की शुरुआत तो वहीं से हुई है।
अच्छा अच्छा अच्छा। मैं आपसे एक मिनट, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि तैयारी के दौरान कभी कभार आपके मन में निराशा के भाव मन में आए होंगे, और अगर आए तो उनसे आप कैसे निपटे थे, उस निराशा से कैसे आप बचे थे?
सर, निराशा तो आना स्वाभाविक बात है, परंतु उस निराशा को अपनी जो कमजोरियां हैं उन पर हावी नहीं होने दिया और इन कमजोरियों को हावी ना होने के साथ साथ कई प्रयास जो हैं उनको निरंतर करते हुए और सकारात्मकता को बरकरार रखते हुए मैंने अपने निराशा के उन क्षणों को दूर करते हुए और कुछ लोग प्रेरणा स्रोत रहे, जिसमें मेरी वाइफ है, उसकी मुझे काफ़ी प्रेरणा रही और इस प्रकार मैंने अपनी निराशा को दूर किया है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो आपकी श्रीमती जी आपकी प्रेरणा रही और जिन्होंने आपको इस मुकाम को पाने में बड़ी सहायक का रोल अदा किया है। आप कुछ अपने माता-पिता के बारे में भी बताइए कि उन्होंने क्या, या अन्य परिवार के सदस्य जो रहे हैं उन्होंने आपकी कितनी मदद की है इसमें, क्योंकि और आप उस पर चर्चा करें थोड़ा।
सर माता पिता का तो जो योगदान है वह अमूल्य योगदान है। मैं जब भी अपने पीछे मुड़कर देखता हूँ तो मुझे वहाँ अपने कदम नहीं दिखाई देते, वरन मेरे माँ बाप के हथेलियों के निशान ही दिखाई देते हैं।
वाह वाह वाह, क्या बात है।
और इस प्रकार सर लगभग पूरे परिवार का ही योगदान रहा। जिस प्रकार पढ़ाई में भरपूर योगदान मेरी बड़ी बहन का रहा, साथ ही आने जाने में कई प्रकार का सहयोग मेरे भैया भाभी का रहा। तो पूरे परिवार के सहयोग से ही मैं आज इस मुकाम पर पहुंच पाया हूं।
अच्छा अच्छा, मैं रजत जी सबसे पहले कि मुझे जो लोग सुन रहे हैं और या मुझे कम आपको ज़्यादा सुन रहे हैं, तो आप अपनी विकलांगता से कब पहली बार प्रभावित हुए थे और उसके बारे में कुछ बताइए कि ये दिव्यांगता आपको कैसे हासिल हो गई थी।
सर 2005 में एक एक्सीडेंट के दौरान आंखों में थोड़ी क्षति बढ़ी। जब कहीं जाके एहसास हुआ कि नहीं, यह एक कठिनाई है जिससे पार पाना जीवन में आवश्यक है। और इससे <clears throat> पार पाने के लिए मैंने सामान्य स्टूडेंटों की तरह ही सामान्य विद्यालय में पढ़ाई की और मैंने गणित संकाय से हायर सेकेंडरी स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण की। मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन से इंजीनियरिंग किया, एमए किया और इन सब चुनौतियों को एक सामान्य विद्यार्थी की तरह लेते हुए मैंने अपने आप को कभी भी दिव्यांग नहीं महसूस किया और एक सामान्य विद्यार्थी की तरह ही मैंने अपने आप को महसूस करते हुए इन सब चुनौतियों से पार पाई है।
बहुत
और मैं एक बात और बोलना चाहूँगा, पीएससी की परीक्षा में <clears throat> बिना गुरु के ज्ञान प्राप्त नहीं होता है। तो जब मैं पहली बार आपसे मिला, मुझे आज भी याद है, तब मैं प्री तो खुद से घर से ही क्वालिफाइड करके आया था, क्योंकि एक सोशल डिस्टेंसिंग दिव्यांग व्यक्तियों के जीवन में कई बार रहती है, तो उसका फ़ायदा उठाते हुए मैं ज़्यादा दोस्तों के साथ नहीं रहा। ग्रेजुएशन के बाद मैंने घर से अपने लक्ष्य को की तैयारी शुरू कर दी थी। और जब मैं प्री सेलेक्ट होके आया तो आपने मुझसे कहा था, मुझे आज भी याद है, कि मुख्य परीक्षा में चयन किसका हुआ है, जबकि मैं प्री सेलेक्ट होके आया था। और उसके तुरंत बाद मुख्य परीक्षा दी, उसमें भी चयन हुआ और 2013 का पहला इंटरव्यू भी दिया।
अच्छा बताया आपने।
जी
इंटरव्यू के दौरान इंटरव्यू के दौरान कोई ऐसा वाकया था जो आप हमारे स्टूडेंटों के साथ शेयर करना चाहते हैं?
जी सर, इंटू इंटरव्यू को लेकर छात्रों को बहुत भय व्याप्त रहता है और विशेषकर दिव्यांग वर्ग के छात्र तो इस चीज़ से विशेषकर भयभीत रहते हैं। और इसी संदर्भ मुझसे एक प्रश्न पूछा गया कि आप दिव्यांग श्रेणी के हैं और यदि आपको डिप्टी कलेक्टर बनाया जाए तो आप किस प्रकार कार्य करेंगे। तो मैंने ज़्यादा विचार ना करते हुए अपने कॉन्फिडेंस के साथ एक ही जवाब दिया था कि मैं जो पिछले अधिकारी हैं मैं उनसे बेहतर कार्य करूंगा। और मुझे 2013 के इंटरव्यू में 140 अंक दिए थे, जो कहीं ना कहीं उस समय के बहुत अच्छे अंक थे।
वाह वाह वाह।
बड़ा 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 शानदार जवाब था कि अगर आपसे पूछा जा रहा है कि आप डिप्टी कलेक्टर पर कैसे काम करेंगे और आपने बोर्ड के अंदर कहा कि कम से कम अपने पूर्ववर्ती सभी अधिकारियों से श्रेष्ठ काम करूंगा, ये आपके कॉन्फिडेंस को प्रदर्शन कर रहा था। तो मैं इस इंटरव्यू के माध्यम से मेरा बड़ा, मैं काफ़ी मेरे साथ आप दिव्यांगजन साथी बड़ा कई बार कहती हैं आत्मविश्वास उनमें कम रहता है। मेरे आपसे इंटरव्यू कराने का यही मकसद था कि आपने बड़े संघर्षों के पथ पर चलकर अपने लक्ष्य को पाया है, तो आप जो भी दिव्यांगजन हैं उनको क्या संदेश देना चाहेंगे कि उनकी MPPSC में वो समय प्रबंधन कैसे करें और वो कैसे पास हो सकते हैं इस परीक्षा में?
सर, जिस प्रकार मैंने अभी पहले भी कहा कि सामाजिक अलगाव दिव्यांगजनों के लिए एक कठिन समस्या होती है, परंतु इस समस्या को ना समझते हुए यह उनके लिए एक हथियार के रूप में साबित हो सकता है। और यदि इसका उपयोग करके जो समय समाज से दूर दूरी में होता है उसका हम अगर सदुपयोग करें और निरंतरता को बनाए रखें, साथ ही जो एक नकारात्मकता और एक सकारात्मकता के बीच का जो अंतर होता है उसको समझते हुए उन लोगों पर ध्यान ना दें जो नकारात्मक होते हैं। मैं उन नकारात्मक लोगों से यही कहना चाहूँगा कि वह अपने दृष्टि का दान कर दें और अपने उन दृष्टि का दान करते हुए दिव्यांग व्यक्ति जो होते हैं वह अपनी सकारात्मक सोच के और अपनी सकारात्मक दृष्टि के बल पर, चाहे वह दृष्टि कम ही क्यों ना हो, अपनी सफलता को अर्जित कर सकते हैं।
क्या बात बोली है, क्या कॉन्फिडेंस है आपका कि कम दृष्टि के बावजूद भी सफलता को हासिल करना कोई बड़ी बात नहीं है। लक्ष्य हमेशा दिल और दिमाग में होते हैं, दृष्टियों से उनका कोई नाता नहीं है। तो बहुत अच्छी बातें आप मेरे साथ जुड़ के कर रहे हैं। मुझे लग रहा है कि मैं आपसे बातें करता ही चला जाऊं। तो मैं इस इस मौके पर Unacademy जैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की इस समय आपकी नज़र में क्या उपयोगिता है, यह जो मंच है वह तैयारी के लिए कैसा मंच है, इस पर अपने विचार व्यक्त करें।
सर, Unacademy जैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म न केवल कोरोना महामारी के समय बल्कि दिव्यांग व्यक्तियों के लिए तो एक वरदान की तरह है, क्योंकि उनकी जो समस्या होती है विशेषकर सोशल डिस्टेंसिंग और उनके उनसे लोगों का अलगाव या उनके प्रति नकारात्मक भाव रखना, तो इस समय वे एक कमरे में रहकर यदि इन प्लेटफॉर्म को ही अपना गुरु बनाएं तो इन प्लेटफॉर्म की योग जो महत्वपूर्णता है वो बहुत अधिक बढ़ जाती है, क्योंकि इन प्लेटफॉर्म के माध्यम से उन्हें भीड़ में सम्मिलित नहीं होना और उस समाज की उस हे दृष्टि का सामना नहीं करना जो उन्हें कहीं ना कहीं नकारात्मक के भाव से ग्रसित करने में और अधिक महत्व प्रदान करती है। वे अपने कमरे में बंद होकर इन प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपनी तैयारी को निरंतर कर सकते हैं और साथ ही ऐसे दृष्टिबाधित व्यक्ति जो पढ़ के अपनी तैयारी नहीं कर सकते, वह आपके और आप जैसे कई महान टीचर के लेक्चरों को सुनकर उन्हें कंठस्थ कर सकते हैं और उन तैयारी को अपनी एक सकारात्मकता से सफलता की ओर ले जा सकते हैं।
मैं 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 इसी बीच में मेरे मन में एक विचार आया था कि मैं आपके थोड़े से बैकग्राउंड पे चर्चा सुन रहा था कि आपने इंजीनियरिंग किया, आपने पॉलिटेक्निक में आप एक टेक्नीशियन के रूप में काम करते रहे, तो फिर आप रुक क्यों नहीं गए? टेक्नीशियन में ही आपको वहाँ पर आप थम क्यों नहीं गए? वहाँ भी तो आपको अच्छा सैलरी मिल रहा था।
सर, टेक्नीशियन मेरे लिए एक सिर्फ पड़ाव मात्र था और आपने रुकने का कहा तो आप भी परिचित हैं कि रुका तो मैं अभी भी नहीं हूँ।
वाह वाह,
मेरा जो अगला पड़ाव है वह 2019 की परीक्षा में डिप्टी कलेक्टर और 2020 की परीक्षा में आईएएस का है।
very good very good very good.
जी सर। और साथ ही पॉलिटेक्निक में मैं जो समाज के लिए जो करना चाह रहा था, मैं उस संपूर्ण वर्ग तक नहीं पहुंच पा रहा था, केवल मैं छात्रों तक ही पहुंच पा रहा था। और जो आज मैं एक सागर तहसील में कार्यरत हूँ, तो यहाँ मैं सीएम हेल्पलाइन देख रहा हूँ, तो उसके माध्यम से मैं लगभग हर वर्ग तक पहुँचता हूँ और यथासंभव उनकी जो मदद हो पाती है अपने माननीय एसडीएम सर और तहसीलदार सर के मार्गदर्शन में उनकी मदद कर पाता हूँ।
क्या क्या बढ़िया जज्बा है कि मतलब सिर्फ सिलेक्शन ही नहीं, सिलेक्शन के बाद भी लगातार अपनी वर्किंग से जिला प्रशासन को आप इफ़ेक्टिव कर रहे हैं। इतना ही नहीं, मैं आपको बार बार ये समझा दूं कि मैं जिस व्यक्ति के सामने बैठा हूं उसे बेस्ट एम्प्लॉय का अवार्ड भी मिला है, नेशनल अवार्ड मिला है, जो कि एक बहु बहुत चर्चा का विषय भी बना था। तो Rajat Soni साहब वह हैं जिन्हें कि भारत के राष्ट्रपति ने नेशनल अवार्ड दिया था। अच्छा, मैं यहाँ पे देखिए, मैं जानता हूँ प्रतियोगी परीक्षाओं के छात्रों की मनोदशा को जानता हूँ। मैं अभी एक एक और क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि आप अपने जीवन में जो सफलता है उसमें कुछ नाम गिना दीजिए ताकि उन लोगों तक भी आभार आपकी तरफ से पहुँच जाए कि कुछ कौन से वो लोग थे जो आपकी सफलता में बड़े मील के पत्थर साबित हुए हैं।
सर, मेरी सफलता मैं अपने परिवार के बारे में तो बता ही चुका हूँ, लेकिन इन सब में मैं सर्वप्रथम परिवार के बाद यदि किसी का आभार व्यक्त करना चाहूँगा तो मैं आपका आभार व्यक्त करना चाहूँगा, क्योंकि जब भी मैं कहीं ना कहीं कुंठाग्रस्त हुआ या फिर डिप्रेशन का शिकार हुआ तो आपने ही कहा कि नहीं रजत, बस एक बार और, और एक बार और, और फिर उसके बाद अगला और। तो उसी अगले की तैयारी के तहत मैं नायब तहसीलदार हूँ और अगली बार आपके मार्गदर्शन में डिप्टी कलेक्टर भी बनूंगा। और अन्य लोगों की बात करूं तो 2018 में जो मेरी को राइटर थी निमिषा अवस्थी, उसका भी मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा। साथ ही जिन बच्चों ने मुझे कहीं ना कहीं रीडिंग में और संपूर्ण मंत्र अकेडमी परिवार का भी बहुत सहयोग रहा, इन सब का मैं बहुत आभार व्यक्त करना चाहूँगा।
मैं बिल्कुल सही है कि ठोकर खाने के बाद हर चीज़ टूट जाती है, केवल सफलता ही है जो ठोकर खाने के बाद मिलती है। तो हम बार-बार अपना आत्मविश्वास, रजत ने लगातार तीसरे इंटरव्यू के बाद सफलता प्राप्त की थी और उस समय अपनी, अपनी जो कैटेगरी थी तो उसमें सर्वोच्च स्थान पर भी रहे थे। ये बात कम लोगों को पता रहती है कि वो टॉप लेवल पे रहे थे और अगर उस साल डिप्टी कलेक्टर्स के पोस्ट उस कैटेगरी में नहीं थे। अब लेकिन हम लोगों को कोई संदेह नहीं है कि आप अगले डिप्टी कलेक्टर्स, अगले आईएएस के सामने बैठे हैं। और मैं अंत में सिर्फ ये कहूँगा कि इस आप एक अंतिम संदेश दे दें उन सभी छात्रों को जो कि इस परीक्षा के दौरान आपसे कुछ विशेष सुनना चाह रहे हैं।
सर, वैसे तो मेरा संदेश सभी छात्रों के लिए है, लेकिन मैं विशेष जोर देना चाहूँगा विकलांग वर्ग के छात्रों को, क्योंकि इस वर्ग को केवल पुष्पांग और दिव्यांग कहने से ही काम नहीं चलेगा। उन्हें अपने जो सशक्तिकरण के लिए स्वयं प्रयास करना होगा और उस स्वयं प्रयास के लिए उन्हें सकारात्मकता और निरंतरता बनाए रखनी होगी। और इस सकारात्मकता और निरंतरता के लिए वे यह ना सोचें कि उन्हें समय का अभाव है, बल्कि जो उनके लिए सामाजिक अलगाव है वह उनके लिए एक समय के वरदान के रूप में है। और जो अन्य विद्यार्थी हैं उनके लिए मैं यही कहना चाहूँगा कि पहला तो वह सर और Unacademy से जुड़े रहें, तो वह मार्गदर्शन मेरे मार्गदर्शन से मार्गदर्शन से काफ़ी बड़ा होगा। और उन अफवाहों पर ध्यान ना दें कि परीक्षा होगी कि नहीं होगी। परीक्षा होगी और अवश्य होगी और एक निश्चित समय सीमा में होगी और हमें कोरोना महामारी से लड़ते हुए ही अपनी परीक्षा और अपनी सफलता को अर्जित करना होगा। उसके लिए हम तैयार रहें और निरंतरता बनाए रखें, क्योंकि बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है। यदि हम निरंतर तैयारी करेंगे तो अपनी सफलता को अवश्य अर्जित कर पाएंगे।
धन्यवाद रजत Rajat Soni जी, धन्यवाद। और मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं Unacademy के इस प्लेटफॉर्म पर आपके आने के लिए मैं धन्यवाद अदा करता हूं आपका, और आपको शुभ आशीष भी प्रदान करता हूं कि जल्दी ही आप जो इंडियन civil service हैं उसके जो जिसे आईएएस कहा जा सक कहा जाता है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के सदस्य बनी और नई नई सफलताएं नित हासिल करें। तो धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार दोस्तों।